नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। बात करेंगे हरियाणा कौशल रोजगार निगम से जुड़ी ताज़ा अपडेट के साथ। दो हज़ार उनहत्तर चयनित अभ्यर्थियों को नहीं मिलेगी नियुक्ति, नई भर्ती में दिया जाएगा मौका। तो दो हज़ार उनहत्तर जो शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे दो दिसंबर को, उनके लिए नियुक्ति के लिए साफ मना कर दिया गया है। हालांकि जनसंवाद के तहत मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया है, लेकिन अगले ही दिन जो है आश्वासन को पलट भी दिया है। आपको वीडियो भी दिखाएंगे, वो कौशल रोजगार निगम के माध्यम से होनी है। नौ हज़ार पदों पर पीजीटी टीजीटी की भर्ती शिक्षा मंत्री भी स्पष्ट बोल चुके हैं। दो हज़ार पचहत्तर की ज्वाइनिंग हो चुकी थी, लेकिन दो हज़ार उनहत्तर को जो दो दिसंबर को शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे उनको ज्वाइनिंग नहीं मिली। नौ माह बीत जाने के बाद भी इन अभ्यर्थियों को नियुक्ति नहीं हो पाई। तो इस आर में हुए मुख्यमंत्री जनसंवाद कार्यक्रम में अभ्यर्थी अपनी समस्या लेकर पहुंचे थे। इस दौरान मुख्यमंत्री नियुक्ति से साफ इनकार कर दिया। इधर हरियाणा कौशल रोजगार निगम इस भर्ती को वापस लेने की तैयारी में जुट गया है। तो नौ हज़ार शिक्षकों की भर्ती होनी है। हरियाणा कौशल रोजगार निगम के सीईओ के एम पांडुरंग का कहना कि नई भर्ती में मेरिट के आधार पर इन अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा, मतलब कि दोबारा से शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। और आश्वासन क्या कुछ दिया था, पहले वाले दिन आश्वासन दिया गया था कि आपको जो है जल्दी ही ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, मतलब कि बहुत जल्द जो है आपको ज्वाइन करा लिया जाएगा, क्योंकि हमारे पास जो पक्के पदों पर भर्ती है उसके होने के बाद जितनी भी सीटें खाली रहेंगी आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। और शिक्षा मंत्री नौ हज़ार पदों पर भर्ती के लिए बोल रहे हैं, तो दो हज़ार उनहत्तर को एडजस्ट करना तो कोई बड़ी बात नहीं है। आपको दिखा देते हैं वो वीडियो। तो दोस्तों इस वीडियो में आप स्पष्ट सुन सकते हैं, पहले दिन आश्वासन दिया गया था,
बाईस को शॉर्ट लिस्टेड किया गया था।
अब अगली बात आप बता रही हैं, मुझे पता है।
सर ऑफर लेटर के लिए हम वेट कर रहे हैं सर आठ महीने से, तो प्लीज़ हमारी तरफ ध्यान दीजिए।
देखिए उसमें उसमें सिलेक्शन हो गई थी, डिपार्टमेंट ने कुछ शर्तें बदल दी और अब दोबारा से क्योंकि भर्तियां भी चल रही हैं तो जितनी रिक्वेशन होगी भर्तियों की वो तो वहां से आएगी, और जो बाकी बचे हैं वो जो सिलेक्टेड लिस्ट है उसमें आपको ज्वाइनिंग कराएंगे, उसके साथ ही कराएंगे।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। तो सर कितना टाइम लगेगा सर अंदाज?
और एक पंद्रह दिन एक महीना, पंद्रह दिन एक महीना बस, ठीक है। जो।
यह अगले दिन की वीडियो है।
माननीय मुख्यमंत्री जी नमस्कार। सर हमें दो दिसंबर 2022 को शॉर्ट लिस्ट किया गया था दो हज़ार उनहत्तर टीचर को, लेकिन हमारी ज्वाइनिंग अभी तक नहीं हुई सर।
हाँ,
दस महीने से हम बेरोजगार बैठे एच के आर एम के थ्रू दो दिसंबर दो हज़ार
कौन सी कौन सी कौन सी भर्ती है? एच के आर में कोई भर्ती नहीं होती है।
नहीं सर।
एच के आर में केवल रजिस्ट्रेशन होता है। और रजिस्ट्रेशन, अरे मैं बता रहा हूँ ना, एच के आर में रजिस्ट्रेशन होता है, वो तो अपने पास पचास हजार लोग
सर हमें शॉर्ट लिस्ट तो किया गया लिस्ट किया गया था और आपने कहा।
अब तो शॉर्ट लिस्ट किया, लेकिन जब कोई अगला मांगेगा तब देंगे ना। बैठ जाओ, इधर दो भैया, मुझे।
तो दोस्तों, अब यह भर्ती जो है नए सिरे से की जाएगी। दो हज़ार उनहत्तर के दोबारा से जो है फाइट करना होगा, लेकिन सरकार को चाहिए कि दो हज़ार उनहत्तर को जो शॉर्ट लिस्टेड किया गया था उनको पहले प्रेफरेंस देनी चाहिए, क्योंकि दो हज़ार उनहत्तर में से अगर किसी की भी फैमिली आईडी इनकम के अंदर अगर अभी बदलाव हो गया तो वो तो बाहर ही रह जाएगा। आप सभी को बता, फैमिली आईडी का क्राइटेरिया देखा जाता है, अगर किसी की भी फैमिली आईडी इनकम में बदलाव कर दिया गया है तो वो फिर फाइट में नहीं आ पाएगा, क्योंकि इस दौरान जो है नौ महीने के दौरान बहुत से कैंडिडेटों की फैमिली आईडी की इनकम बढ़ी भी होगी। ठीक है, मैं अपने से ही कह सकता हूँ, मेरी ढाई लाख रुपए थी, अब पाँच लाख रुपए कर रखी है। ठीक है, तो इनको जो है पहले मौका ज़रूर देना चाहिए। उसके बाद जो है जितने भी कैंडिडेट ने टीजीटी पीजीटी का फॉर्म भरा हुआ है, ठीक है, लगभग साढ़े छः हज़ार पद फिर भी रह जाएंगे, उन पर जो है नए कैंडिडेट जिन्होंने जिसके फॉर्म ले रखे हैं उनको मौका देना चाहिए। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। हर अपडेट आपको टीजीटी पीजीटी भर्ती से जुड़ी मिलती रहेगी। वीडियो आपने देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।